आप देख रहे हैं नेड्रिक नियूज साहस सच कहने का गाज़बाद की गरगंगा गंगा का छोटा रूप कहे जाने वाले गाज़बाद के गरगंगा घाट पर भी उतनी ही शरतालों की भीडु मरती है जितनी की हरिद्वार में लेकिन आज जो खबर हम आपको बताएंगे उसे सुनने के बाद आप गरगंगा यानि की छोटी गंगा कहे जाने वाले हरिद्वार जाने से पहले सो बार सोचेंगे दिल्ली से सटे गाज़बाद से एक ऐसा हैरान करने वाला मामला सामने आया है जो हर शरतालों के होश उड़ा देगा गंग नहर में सनान करने वाले हो जाईए सावधान गंग नहर में छुपा बैठा है मोत का गोता खोर जी हाँ वही गोताखोर जो छोटी गंगा में इसनान करने आए इन लोगों की हत्या कर उनके साथ लूट पार्ट करते हैं जब इस मामले का पता लोनी के विधायक नंद किशोर गूजर को लगा तो उन्होंने जिलादिकारी को पत्र लिख कर जाच की मांग की पत्र के मुताबिक मुराद नगर गंग नहर पर एक छोटे से मंदिर का निर्मान कराया गया और उसे छोटा हरीद्वार नाम दिया गया NCR ही नहीं बलकि हर्याना और दूर दराज के लोग भी यहां पर इसनान करने आते हैं और मोत के गोताखोर यहां छुपकर बैठ जाते हैं जो भी महीला या पुरुष यहां इसनान करने के लिए उतरता है यह उसे पकड़ कर नीचे डुबो देते हैं जिसके बाद उनकी मृत्य हो जाती है नहर में वो पहले से ही तयार पत्थर और रसी से उनके पैर को बान देते हैं जिससे उनकी लाश पानी के उपर नहीं आ पाती और उनके आभूशन निकाल कर फरार हो जाते हैं सिर्फ इतना ही नहीं जब परिवार वाले गोताखोर से लाश ढूंडने को बोलते हैं तो वहें उनसे 20-25 रुपे लेते हैं बात का खुलासा तब हुआ जब एक लड़की गंग नहर में इसनान करने उतरी और किसी ने नीचे से उसका पैर खीचा लेकिन वहें असफल रहा जिसके बाद लड़की ने लोगों को इस बारे में बताया कि पानी के अंदर कोई उसका पैर खीच रहा था इतना ही नहीं मंदिर के पुजारी और गोताखोरों के बीच साथ गाठ भी बताई जा रही है उन्हें यहां रोज दो से तीन लाश मिलती है नेट्रिक निउस की रिपोर्ट